नमस्कार दोस्तों, इंडियन न्यूज़ में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, फाइनली भारत और फ्रांस के बीच में एमआरओ के तहत होने वाली है एक बड़ी डील, जिसके तहत भारत एक हथियारों का मैन्युफैक्चरिंग हब बनेगा और भारत को अरबों डॉलर बचेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि भारत और फ्रांस के बीच में कौन सी डील साइन होने वाली है। तो दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले मैंने आपको वीडियो बनाकर बताया था कि जो फ्रांस की कंपनी है डेसॉल्ट एविएशन, उसने भारत की रिलायंस एरोस्पेस के साथ समझौता करके भारत में ही राफेल फाइटर जेट की मेंटेनेंस और रिपेयर फैक्ट्री डालने का फैसला लिया है। अब दोस्तों, इसके ऊपर भारत सरकार का रिएक्शन आना था, जिसके पश्चात भारत और फ्रांस के बीच में एक बड़ा समझौता होकर राफेल फाइटर जेट की मेंटेनेंस रिपेयर फैक्ट्री भारत में डाली जाती। और दोस्तों, आज इसी के ऊपर बहुत बड़ी खबर निकल के सामने आई है और भारत सरकार ने फ्रांस से इस एमआरओ डील के तहत बातचीत करना स्टार्ट कर दिया है, जिसके तहत भारत में राफेल फाइटर जेट की मैन्युफैक्चरिंग, रिपेयर और ओवरऑल फैसिलिटी को डालने की बात करी जा रही है। अब दोस्तों, इससे भारत को फायदा क्या होगा कि राफेल जैसे घातक फाइटर जेट के जितने भी कंपोनेंट और उपकरण हैं वो भारत में बनना स्टार्ट हो जाएंगे। इससे भारत एक तो आत्मनिर्भर बन जाएगा और दूसरा राफेल फाइटर जेट जितने भी एशिया के अंदर देश यूज करते हैं वो यहाँ पर यानी भारत में ही आकर उनको रिपेयर कराएंगे, जिससे डसॉल्ट एविएशन को पैसा तो मिलेगा, साथ में भारत को भी प्रॉफिट का कुछ हिस्सा मिलने वाला है। और दोस्तों, इसमें भारतीय कंपनी रिलायंस एरोस्पेस की उनचास फीसदी भागीदारी है, जबकि डसॉल्ट एविएशन की इक्यावन फीसदी की भागीदारी है, जिससे यदि कोई भी फाइटर जेट भारत में रिपेयर होता है तो उसके लाभ का उनचास फीसदी भारत को मिलेगा, जबकि इक्यावन फीसदी राफेल फाइटर जेट की निर्माता कंपनी डसॉल्ट को मिलेगा। और दोस्तों, इससे भारत आत्मनिर्भर भारत के क्षेत्र में बहुत ही आगे चला जाएगा और भविष्य में हथियारों का एक बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बन जाएगा। पर दोस्तों, यहाँ पर एक बड़ी प्रॉब्लम है कि भारत ने अभी भी राफेल फाइटर जेट को एमआरएफए टेंडर के तहत सिलेक्ट नहीं किया है, जिससे यह जो फैक्ट्री भारत में लगने वाली है उसके ऊपर संकट मंडरा रहा है। पर भारत सरकार यदि अतिरिक्त राफेल फाइटर जेट को एमआरएफए टेंडर के तहत सिलेक्ट करती है तो इससे भारत में राफेल की मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री भी लगेगी और कई सारे जो देश राफेल चला रहे हैं वो आकर भारत में इसकी रिपेयरिंग भी करवाएंगे। बाकी आप सभी के इस टॉपिक पर क्या राय है और क्या भारत को और अधिक राफेल फाइटर जेट खरीदने चाहिए या नहीं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।